नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही good living चैनल पे और भाई जो आज का वीडियो है वो उन बातों के ऊपर है जो कि एक गार्डनर को पता ही होना चाहिए। और जब आप अपने पौधे लगाते हैं तो ऐसी छोटी मोटी बहुत सारी समस्या आती हैं, लेकिन जिसको थोड़ी बहुत भी जानकारी होती है ना, वीडियो देख के समझ लो या किसी के साथ रह के समझ लो, किसी को gardening का शौक है वो आपको कोई ट्रीटमेंट बता दे, आप उसके घर आते जाते हो। या दूसरा भी आजकल तो सबके हाथ में मोबाइल है, अगर छोटी मोटी कोई दिक्कत आती है फटाफट से वीडियो खोलते हो और बात समझ लेते हो। तो ये जो बातें मैं आपको बता रही हूँ ये उन्हीं के साथ होती हैं जो वाकई में अपने प्लांट से प्यार करते हैं। नहीं तो लगा दिए लगा दिए, देखा देखा, नहीं देखा नहीं देखा। लेकिन जो वाकई में ही अपने प्लांट से अटैच होते हैं, जो प्यार करते हैं अपने पौधों से, वो तो ये समझ लो कि हर एक एक्टिविटी पे उनकी नज़र रखते हैं। और जैसे ही कोई समस्या आती है वैसे ही अपना उसके इलाज में लग जाते हैं, जैसे भी उनको जैसे भी उनको अवेलेबिलिटी हो जिस भी चीज़ की, किसी से जान के या अपने मोबाइल में कोई वीडियो देख के उससे रिलेटेड। तो सबसे पहला तो वही यही इलाज है कि आपका पौधों से प्यार होना बहुत ज़रूरी है, उनके टच में रहना बहुत ज़रूरी है, तभी आपके प्लांट्स बहुत सुंदर चलते हैं। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, बाहर जाने की बजाय अगर हम अपने घर से ही शुरुआत करते हैं पौधे लगाने की, तो देखो gardening एक ऐसा शौक है कि जो हमें तो अच्छा लगता ही है, हम तो करते ही हैं, लेकिन वैसे भी कोई देखता भी है तो भी उसको देखने में बहुत सुंदरता लगती है। अब ये देखो जैसे खेत देख के, मेरे नहीं है ये, लेकिन मुझे अपनी बालकनी में से देख के कितना हरा भरा लग रहा है, कितना आंखों को सुकून दे रहा है। ऐसा ही होता है किसी की हरी भरी चीज़ देख के। और इसके साथ साथ अगर अपने घर के आसपास भी आपने जितनी भी आपके पास अवेलेबिलिटी है जगह की, देखो मेरे पास पहले बहुत ज़्यादा थी, है ना, अब लिमिटेड सी है तब भी मैंने कोई कसर नहीं छोड़ रखी। तो ये तो देखो बहाने होते हैं कि जगह नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। जैसी भी आपके पास जगह होती है आप उसको मैनेज कर ही लेते हो, अपने शौक पूरे कर ही लेते हो। अब आते हैं दूसरी चीज़ पे, ट्रीटमेंट के बजाय, जो कि मैंने इस पौधे के साथ किया था और अब ठीक चल रहा है ये। तो दूसरा आता है अभी प्रूनिंग। मैं ऐसे इलाज पे पहले नहीं बता सकती क्योंकि इलाज से पहले तो आपको अपने पौधों को अच्छा ही रखना होगा। और कई इलाज तो दोस्तों पौधों के साथ प्यार करने से, कटाई छटाई करने से ही दूर हो जाते हैं। दूसरी यही चीज़ आती है कि आप अपने पौधों की टाइमली कटाई छटाई करें, अगर वो ओवर ग्रो कर रहे हैं तो उनको शेप में लेके आएँ और जो भी उनसे वेस्ट निकलता है उनको अपने गार्डन में यूज़ करें। इससे क्या होगा, आपके पौधे भी हेल्दी नजर आएंगे, नई नई स्टेम निकलेंगी। और दूसरा भाई जो आपके गार्डन में से वेस्ट निकला है वो भी पौधों के खुराक के काम आ गया, आपने कुछ भी नहीं किया, सारा का सारा आपने गार्डन से मैनेज कर लिया।
तीसरा आता है भाई पौधों को मैनेज करना, जैसे कि कई प्लांट ओवर ग्रो हो जाते हैं तो उनको मैनेज करना भी बहुत ज़रूरी है और ख़ासकर तो भाई बरसात के मौसम में। अब जैसे इस पाम के पौधे को देख लो, इतना ओवर ग्रो कर रहा है कि मुझे इसको इन पिंसर से अटैच करना पड़ रहा है ताकि ये शेप में आ जाए। शेप में आए और शेप में तो नहीं आएँगे, लेकिन हाँ बीच में अड़े ना, ये भी डिस्टर्ब ना हो, हम भी चलते फिरते डिस्टर्ब ना हो। तो बरसात में थोड़ी सी ये भी समस्या हो जाती है कि पौधे ओवरग्रो करते हैं और ओवरग्रो इतने सुंदर कर रहे होते हैं, अभी देखिए कितना सुंदर ग्रो कर रहा है कि इसको काटने का भी मन नहीं कर रहा। और इसके काटने का कोई मतलब भी नहीं है। कुछ पौधे ऐसे भी होते हैं जिसको आप काट भी नहीं सकते। कुछ ऐसे होते हैं जिनको आप काटते हो, लेकिन इसको काटने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसकी खूबसूरती ही इसके पत्तों से है। आपको इसके एक्स्ट्रा से कुछ लेना देना नहीं है। हाँ, जो पत्ता आपको इसका ड्राई लगता है या लगता है सूख रहा है, नीचे से स्टेम इसका सूख रहा है, वो आप निकाल सकते हो, जो कि मैं टाइमली निकालती रहती हूँ। तो कुछ पौधों के साथ ये भी होता है कि आप उसकी कटाई छटाई तभी करते हो कि जब आपको लगता है कि ये ड्राई हो रहा है या ये बिल्कुल स्पेंट हो चुका है, अब इसको निकालना ही ज़रूरी है। अभी देखो इसके बीच में से भी कितने पत्ते निकल रहे हैं, कोई है ही नहीं काटने लायक। और इसकी खूबसूरती भी दोस्तों पत्तों से है। तो ऐसे कई तरह के पौधे होते हैं जो कि कटाई छटाई मांगते हैं, लेकिन जो कटाई छटाई नहीं मांगते उनकी पत्ते ही उनकी खूबसूरती होती है। जैसे हमारे मोस्टली इंडोर प्लांट्स होते हैं, उनकी कटाई छटाई का कोई खास मतलब नहीं होता क्योंकि वो इतने ज़्यादा ओवर ग्रो ही नहीं होते। और उनको हमने लगाया भी इसलिए होता है कि इनके पत्तों की खूबसूरती है। ज़्यादातर पत्तों वाले ही पौधे होते हैं, तो जितने वो पत्ते निकालते हैं अपने सुंदर सुंदर, तो उन्हीं से उसकी खूबसूरती होती है। उसको तो आप देखो काट नहीं सकते। हाँ, कोई ड्राई हो जाता है लीफ, उसको तो हटाते ही हो आप। तो ये दोनों तरह के प्लांट्स होते हैं आपके पास, तो जो कटाई छटाई मांगते हैं और जो कटाई छटाई नहीं मांगते। अब आते हैं भाई तीसरे ट्रीटमेंट के ऊपर कि जो कि आप अपने गार्डन में हमेशा ही कर सकते हो कि अपने पौधों पे किसी भी लिक्विड वॉश का स्प्रे आप टाइमली अगर करते हो तो आपके पौधे भी सेव रहते हैं और दूसरा पत्ते भी चमकदार होते हैं और तीसरा कोई भी इन्फेक्शन अगर उन पे फैलने वाला हो, जैसे स्पाइडर माइट्स का अटैक हो गया, मिली बग्स का हो गया, या वो काला काला सा एक मच्छर सा होता है पौधों के ऊपर वो आ जाता है, वो सारे अपने आप ही झड़ जाते हैं। अगर आप हफ्ते दस दिन में, चाहे आप लिक्विड ना भी बनाओ, जिस सर्फ से आप कपड़े धोते हो वही सर्फ अगर आप वेस्ट है आपका, कपड़े धुल चुके हैं, उसको भी अगर आप स्प्रे बोतल में डाल के वो भी पत्तों पे छिड़कते हो ना, वो भी बहुत कारगर होता है। उससे भी आपके पौधे नीट एंड क्लीन हो जाते हैं और वो पौधों के लिए खुराक का काम करता है, क्योंकि इन सब में मोस्टली बेकिंग सोडा वगैरह होते हैं और ऐसे एजेंट्स होते हैं जो कि इन कीड़े मकोड़ों को पसंद नहीं आते।
तो एक तो यही इलाज हो गया। एक हो गया है भाई, कुछ लोगों के यही कमेंट आते हैं कि पौधे लगे हुए हैं, फूल नहीं खिल रहे। तो फूल खिलने के लिए भाई जो अगर देखो इस तरह गमले में लगा रखे हैं ना, तो कई बार क्या होता है कि टाइम के साथ साथ ना पानी देते देते और ना खुराक मिलने की वजह से हमारी जो गमलों की सोइल है ना वो एल्कलाइन हो जाती है काफ़ी, जिसमें कि फूल खिलाने की ताकत नहीं होती। फूल खिलाने के लिए थोड़ा सा सोइल का एसिडिक होना बहुत ज़रूरी है और वो आप खुद से ही बना सकते हो। कोई भी ऐसी खटास वाली चीज़, आपके घर में लेमन आते हैं, नींबू के छिलकों को आप बाल्टी में रख के एक दो दिन वो पानी दे सकते हो, उससे खटास आ जाएगी पानी में। दूसरा भी फिटकड़ी होती है, फिटकड़ी का एक टुकड़ा होता है, जैसे एक बकेट लिया आपने, उसमें थोड़ी देर फिटकड़ी को हिला दिया, वो खट्टा हो जाएगा पानी, वो आप पौधों में दे सकते हो। तीसरा भाई खट्टा दही, खट्टा छाछ कई बार बच जाता है, तो उसका थोड़ा सा फैट ऊपर से निकाल के और उसको पानी में मिक्स करके वो भी आप प्लांट में डाल सकते हो, उससे भी सोइल एसिडिक हो जाती है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। और, और क्या है गया, और है भी विनेगर, सिरका भी, सिरके को भी आप एक ढक्कन दो ढाई लीटर पानी में डाल के वो भी आप पौधों में दे सकते हो। फिर आप अपने आप ही देखना पाँच सात दिन में अगर आपके पौधों में कोई और खुराक की कमी नहीं है ना, धीरे धीरे फूल की बड्स बननी शुरू हो जाएँगी। तो ये देखो कितने घरेलू इलाज हैं, हमें इसके लिए कोई बाहर भी नहीं जाना, किसी से पूछना ताछना भी नहीं है। और जो भी पौधों के शौकीन होते हैं उनको इन चीज़ों के बारे में पता होता भी है और होना भी चाहिए, चाहे कहीं से ही पता हो, ताकि वो रेगुलर बेसिस पे अपने पौधों का जो भी ट्रीटमेंट है वो खुद से कर सकें। तो अब आती है भाई कटिंग लगाने की बात, जो मेरे पास बहुत सारी वीडियोस के कमेंट में आते हैं कि कटिंग गल गई, खराब होगी, उगी नहीं। तो आप ये जितने भी पौधे ज़्यादातर देखोगे ना, सारे कटिंग से ही उगाए हुए हैं। तो कटिंग लगाने के लिए भी मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना भी रखी है, बहुत सारी ऐसी सजेशंस दे रखी हैं कि कटिंग कैसे लगाते हैं, कैसे अच्छी चलती हैं। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, एक कटिंग के बारे में आप कभी नहीं बता सकते, क्योंकि हर कटिंग लगाने का ना अपना अलग तरीका होता है। गुलाब की कटिंग अलग तरीके से लगेगी, अब ये हिबिस्कस है इसकी अलग तरीके से लगेगी, अब ये पर्सलेन है इसकी अलग तरीके से लगेगी, क्योंकि इसमें पानी ज़्यादा नहीं देना होता, हिबिस्कस में पानी चाहिए होता है। प्लूमेरिया की आप लगाओगे कोई ज़्यादा पानी की जरूरत नहीं होती। तो पौधे की तासीर पे डिपेंड करता है कि आपने कटिंग कैसे लगानी है, कितना उसे मॉइस्चर चाहिए, कहाँ आपने उसको रखना है। तो ये सारी बातें बहुत मायने रखती हैं। हर पौधे की कटिंग लगाने का अलग तरीका होता है। अगर उस प्लांट के बारे में आपको पूरी जानकारी है ना, फिर आप उसको बड़े अच्छे से चला लोगे। अब जिसको ये पता है इस पौधे की अगर हम कटिंग लगाएँगे तो अच्छी खासी आ, मतलब पानी की मात्रा भी होनी चाहिए, मॉइस्ट होनी चाहिए कटिंग, नहीं तो सूख जाएगी। ऐसे ही आपकी हिबिस्कस की है, ऐसे ही कनेर की है, ऐसे ही आपकी और कई इस कैटेगरी के पौधों की हैं। और कुछ में हम बिल्कुल भी पानी नहीं देते, जैसे कैक्टस वगैरह है उसमें कोई पानी की ज़रूरत नहीं है, एडीनियम में कोई खास पानी की ज़रूरत नहीं है। तो ये तो भैया आपको देखो जानकारी लेनी पड़ेगी। एक एक कटिंग के बारे में मैं क्या बताऊं, वीडियो तो मैंने सारे डाल रखे हैं, कटिंग लगा के दिखा भी रखी है, तो आप सर्च करो आपको ज़रूर मिल जाएंगे। और इस मौसम में दोस्तों कटिंग के बारे में ज़्यादा जानकारी इसलिए भी आती है क्योंकि बरसात का मौसम है, सबका बड़ा मन करता है कटिंग लगाने का, नए नए पौधे उगाने का। कहीं से भी कुछ भी मिल जाता है, लोग ला के अपने घर पे लगाते हैं और वो खराब हो जाए तो बड़ा मन भी दुखता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, take care.